हाय फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल Gharelu nuskhe asardar upay में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको कोहनी के कालेपन को और घुटनों के कालेपन को दूर करने का एक आसान सा घरेलू उपाय बताने जा रही हूँ। इस नुस्खे के इस्तेमाल से कोहनी और घुटने पूरी तरह से साफ हो जाएंगे, त्वचा में गोरापन आएगा और आपकी त्वचा के दाग धब्बे भी बहुत ही आसानी से दूर हो जाएंगे। लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल बटन को क्लिक कर लें नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके कोहनी और घुटने बहुत ज़्यादा काले होते हैं। इससे छुटकारा पाने के लिए सबसे पहले आपको लेना होगा चावल का आटा। चावल का आटा आप घर पर तैयार कर सकते हैं। इसे बारीक पीस लें और एयर टाइट जार में इसे स्टोर करके रख लें। ये स्किन वाइटनिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, साथ ही यह घरेलू स्क्रब का काम करता है, बहुत ही अच्छे से आपकी त्वचा को एक्सफोलिएट करता है। इसके बाद आपको इसमें मिक्स कर लेना है। आपको लेना है लेमन पील पाउडर, यानी कि नींबू के छिलके का पाउडर। इसे भी आप आसानी से घर पर तैयार कर सकते हैं। नींबू के छिलकों को धूप में सुखा लें और फिर उसे बारीक पीस करके स्टोर करके रख लें। यह भी स्किन वाइटनिंग के लिए, साथ ही त्वचा के दाग धब्बों को दूर करने के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है रोज वाटर, यानी कि गुलाब जल। अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और इसमें थोड़े सी मात्रा में आपको नींबू का रस इस्तेमाल करना है। नींबू हमारी त्वचा को ब्लीच करता है, जिससे हमारी त्वचा गोरी निखरी और चमकदार हो जाती है। अब मैं बताती हूँ आपको इसका इस्तेमाल कैसे करना है। आपको नींबू के टुकड़े के ऊपर इस तरह से आप इसके ऊपर लगाएं और अब इससे आप अपने कोहनी और घुटनों की स्क्रब करें अच्छी तरह से। हल्के हल्के से नींबू को निचोड़ते रहें, जिससे इसका रस भी आपकी त्वचा पर लग सके और आपकी त्वचा के कालेपन को दूर कर सके। पाँच मिनट तक आपको इस तरह से स्क्रब करना है और लगभग 10 से 15 मिनट के लिए लगा के रखना है। इसके पहले इस्तेमाल में ही आपको बहुत ज़्यादा फर्क नज़र आएगा। आपके कोहनी और घुटनों का कालापन दूर हो जाएगा। आप चाहे तो इसी तरीके से अपने पैरों पर, हाथों पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है ये त्वचा के कालेपन को दूर करने के लिए, त्वचा को गोरा, चमकदार और निखरा हुआ बनाने के लिए। इसका इस्तेमाल हफ्ते में दो से तीन बार करें, आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा। त्वचा काफ़ी खूबसूरत हो जाएगी, कोहनी और घुटनों का कालापन पूरी तरह से दूर हो जाएगा। साथ ही अगर त्वचा पर दाग धब्बे हैं उसे भी दूर करने में ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होता है। इसका इस्तेमाल करें। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर जरूर करें। बेल बटन को जरूर क्लिक कर लेना वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में।